एक बार एक राजा ने गुप्त समिती बनाई और उसे आदेश दिया कि वो राज के काजी यानी जज के बद के लिए सही उम्मीदवारों को ढून के लाए जब ये बात मुला नसरुदीन को पता चली तो उन्होंने ये आदत बना ली कि वो कहीं भी जाते तो कंधे पर एक पुराना मचली पकड़ने वाला जाल लाद कर जाते जब समित्य के सदस से मुला के गाउं पहुंचे तो मुला के इस हरकत ने उनका ध्यान अपनी और खींचा उन्होंने मुला से इसका कारण पूछा तो नसरुदीन ने बताया मैं इसे अपने साथ इसलिए रखता हूँ ताकि मुझे अपने मुश्किल के दिन हमेशा याद रहे जब मैं गरीब मचुआरा हुआ करता था और मुझे कभी अपनी तरक्की पर घमंड ना हो जाए चैन समिती मुला की बात से बहुत प्रभावित हुए और उनको काजी बना दिया गया कुछ दिनों बाद जब समित्धी के सदस से दो बारा नसरुदीन से मिले तो उन्होंने देखा कि उनके कंधे पर वो पुराना मचली पकड़ने वाला जाल नहीं था तुम्हारा जाल कहां गया नसरुदीन उन्होंने पूछा मुला ने जवाब दिया जब एक बार मचली फस जाए तो फिर जाल की क्या जरूरत अक्सर ऐसा होता है कि हम लोगों के बहारी रूप, पहनावे, हाव भाव वगेरा से धोखा खाकर उन पर विश्वास कर लेते हैं और हम ये जानने की कोशिश ही नहीं करते कि वास्तव में वो इनसान अंदर से कैसा है चालाग लोग ये जानते हैं कि क्या बोलकर आपसे काम निकाला जा सकता है और वो आपसे वही कहते हैं जो आप सुनना चाहते हैं आम तोर पर होशियार लड़के, लड़कियों का पहनावा या उनका बात विभार ऐसा होता है जिससे वो आपको आसानी से प्रभावित कर सकें और आप उनको अपने जीवन साथी के रूप में चुन लें। इंटर्व्यू में भी लोग अकसर इंटर्व्यू लेने वाले के मनलाएक ही जवाब देते हैं। चुनाओं के दोरान ज्यादतर उम्मीदवार, सादगी और इमानदारी का ढोंग रचके अधिक से अधिक वोट बटोरने की कोशिश किया करते हैं। व्यापारी भी आपकी प करते हैं।